कि मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि दुनिया में आपको पहली बार मैं ही ये बात बता रहा हूँ। अब आप मुझे पूछोगे कि ये चीज़ कैसे होती है सर, इट इज़ किसी चीज़ की Deficiency से इंसुलिन रेजिस्टेंस कैसे आ सकता है? I will get into that कि जो हार्ट अटैक की रिस्क सेवेंटीज एटीज़ में प्लेटू हुई, उसके बाद भी अभी बढ़ रही है because of this low fat culture in the world. अगर आप इतना दूध बिना उसमें कोई जहर मिलाए, जहर मतलब sugar, I know you be you people जो वीगन को, वीगनिज्म को फॉलो करते हैं आपके लिए थोड़ा डिफिकल्ट है, मैं समझता हूँ। You chose to stop milk, egg and all non vegetarian sources because of your ethical और रिलीजियस फीलिंग्स। नमस्ते दोस्तों, आज की मेरी टॉक बहुत ही स्पेशल है। ये स्पेशल इसीलिए है कि जो मेरे अंदर का वैज्ञानिक है, साइंटिस्ट है, वो बहुत ही खुश है इस नई जानकारी से। और ये जानकारी ऐसी है कि मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूँ कि दुनिया में आपको पहली बार मैं ही ये बात बता रहा हूँ। It is so rare and so uncommon कि इस बात को पता करने के बाद में आप अपने जीवन शैली में और खाने पीने में चेंज जरूर करोगे। और मजे की बात तो ये है कि this information was broken to the world for the first time by a veterinarian. एक वेटरनरियन ने पहली बार दुनिया को बताया। इनफैक्ट पूरी दुनिया में जो इस वैज्ञानिक ने हमें बताया वो 75 साल में, पिछले 75 साल में पहली न्यूट्रिशनल Deficiency है जो हमें कन्वे की जा रही है। ये पेपर पब्लिश हुआ 2020 में नेचर में। And the scientist is someone I personally feel that she will eventually go on to be a candidate for a Nobel Prize someday if this science holds true by the test of time. विज्ञान में फैड्स आते हैं, नए नए फैंसी चीज़ें आती हैं, कई चीज़ें 10 में से 9 इंफॉर्मेशंस थोड़े सालों बाद झुटला दी जाती हैं अगर वो सच्ची नहीं है तो। बट जो सच है, जो कि रियल साइंस है और जो टाइमलेस साइंस है, वो पूरे तरीके से अब्जॉर्ब हो जाता है and eventually such people become great people. So आज की talk is about something new. It's a fatty acid deficiency or a nutritional deficiency which has recently been discovered in human beings. अब ह्यूमन बींग्स में अभी तो बोल रहा हूँ, बट डिस्कवरी इसकी ह्यूमन बींग्स में नहीं हुई थी, हुई थी डॉल्फिन्स में। So if this topic interest you और आपका जीवन इससे कैसे बदलेगा ये समझना है आपको, तो टॉक पूरी सुनिए एंड तक। शायद आप जानते हो मैं डॉक्टर महेश वाधवानी हूँ। I am founder of a site called as Cardiac Second Opinion dot com. इस साइट के थ्रू हम सेकंड ओपिनियन देते हैं for any heart related queries. अगर आपको किसी ने हार्ट का कोई प्रोसीजर एडवाइस किया है तो उस प्रोसीजर को करना है, नहीं करना है, कहाँ करना है, किससे करना है, कीमत कैसी है, कौन सा शहर बेहतर है, कौन सा डॉक्टर बेहतर है, ये सब चीज़ें हम आपको बताते हैं इस साइट के थ्रू। आ, साथ ही साथ मेरी एक फाउंडेशन है, यूनिहील हार्ट केयर फाउंडेशन। इस फाउंडेशन के थ्रू हम पैसे जुटाने की कोशिश करते हैं ऐसे बच्चों के लिए जिनके पेरेंट्स के पास में उनके दिल की सर्जरी करवाने के पैसे नहीं हैं। सो, अगर आपको इस चैनल के कंटेंट से कोई फ़ायदा होता हो और आप पे बैक करना चाहते हैं तो यूनिहील हार्ट केयर फाउंडेशन पे डोनेट करके अपनी गुड इंटेंशंस हमें शो कर सकते हैं।
So now coming back to the topic, it's very interesting because it was found in dolphins. अब होता यह है कि अमेरिका में फ्लोरिडा और कैलिफोर्निया दो ऐसे नेवल बेसेस हैं जिसमें पिछले कई सालों से डॉल्फिन्स का उपयोग किया जाता है। जैसे किसी और आर्मी में कुत्तों को उपयोग किया जाता है, कैमल्स का उपयोग किया जाता है, हॉर्सेस का उपयोग किया जाता है, वैसे ही navy of America has been using dolphins to send parcels, carry on messages and material from one station to another, because that is the most efficient way. अगर आपने ट्रेन कर दिया है किसी डॉल्फिन को जाके वापस आने में, तो वो बहुत ही सस्ते में काम हो जाता है और रिलायबल हो जाता है। सो, अब ऐसी डॉल्फिन्स की फोर्थ एंड फिफ्थ जनरेशन्स आना शुरू हो गई हैं इस प्रोग्राम को शुरू करने के बाद में। नॉर्मली अगर हम देखें सो डॉल्फिन्स वाइल्ड में जीती थी केवल 20 साल के आसपास में, 15 से 20 साल के आसपास में। बट शुरू शुरू में ये देखा गया कि ये वाली जो डॉल्फिन्स हैं जो कि अब ह्यूमन सपोर्ट कर रहे हैं, पाल रहे हैं, उनको खिला रहे हैं, उनकी लाइफ बढ़ गई बिकॉज उनको फूड पर, नेचर पर डिपेंडेंट नहीं रहना पड़ा केवल, and they have a someone who is taking care of them one way और अदर। सो एक तो उनकी लाइफ बढ़ी, which was very interesting. But दूसरी चीज़ जो पता चली कि डॉल्फिन्स में इससे पहले वाइल्ड में ये कभी पता नहीं चला था कि इनमें मोटापा हो रहा हो, इनमें, आ, डायबिटीज़ हो रही हो, कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा हो, इनमें हार्ट अटैक्स आ रहे हों, इनमें हाई बीपी की प्रॉब्लम हो, इनमें एजिंग फास्ट हो रही हो। ये चीज़ें डॉल्फिन्स में पहले किसी तरीके से नहीं थी, but because, uh, naval scientist, because they employ scientist to study them, और उन साइंटिस्ट ने पहली बार ये देखा। एंड इसीलिए फिर जब कंपेयर किया गया तो इंसिडेंटली होता ये था कि culturally there were two groups of dolphins, one was in Florida, one was in California, and दोनों जगह पर अलग-अलग प्रैक्टिसेस थी। एक में ऐसा था कि जो फूड उनको दिया जा रहा था वो, अ, सोल्जर्स के थ्रू दिया जा रहा था, दूसरे में था कि वो खुद ही नेचर से ही खा रहे थे। जब इनको कंपेयर किया गया तो जो फूड ह्यूमंस डॉल्फिन्स को खिला रहे थे उसमें एक पर्टिकुलर फैटी एसिड कम पाया गया, उसकी कमी पाई गई, डिफिशियंसी पाई गई, एंड दैट वाज C15 और pentadecanoic acid. This is a odd chain fatty acids जो कि नेचर में अगर हम देखें तो हर एनिमल प्रोटीन में, एनिमल फैट्स में बहुत अच्छे से मिलता है, बट बहुत ही छोटे अमाउंट में होता है। लाइक नॉर्मल मिल्क अगर हम लें, गाय का दूध लेते हैं तो उसमें 0.2, uh, uh, grams per 100 M L of milk is pentadecanoic acid या C15। ये C15 अगर इतने अमाउंट में हमें मिलता रहा तो हमारे लिए पर्याप्त है, उसके लिए ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। इनफैक्ट अगर हम अपनी बॉडी का कंपोजिशन देखें तो हमारा हर सेल की जो मेम्ब्रेन होती है, हर सेल के मेम्ब्रेन में C15 is a integrated part. अब जो इन जनरल हमारी बॉडी वेट में जो उसका कॉन्सेंट्रेशन होता है that is 0.2 decilitre, 0.2 milligram per decilitre. अब 0.2 मिलीग्राम पर डेसीलीटर का कंपोजिशन के साथ में अगर इंसान जी रहा है तो that is a normal range का लोअर पार्ट। यही अगर किसी में कम होता है, हाइपोथेटिकली 0.1 है, तो ऐसे लोगों में इंसुलिन रेजिस्टेंस, डायबिटीज, मोटापा, हाई बीपी, कोलेस्ट्रॉल, हार्ट अटैक, पूरा जो मेटाबॉलिक सिंड्रोम मैंने आपको बार-बार अलग-अलग तरीके से पढ़ाया है, ये पाया गया है कि जैसे ही C15 का कंसंट्रेशन कम हो, उस इंसान में मेटाबॉलिक सिंड्रोम आ जाता है, हार्ट अटैक्स, लकवा, ये सारी बीमारियां आ जाती हैं। Isn't it interesting? अब आप मुझे पूछोगे कि ये चीज़ कैसे होती है सर, इट इज किसी चीज़ की डेफिशिएंसी से इंसुलिन रेजिस्टेंस कैसे आ सकता है? I will get into that. But जो दूसरी चीज़ और पाई गई थी कि यही जब चेक किया गया कि जो ब्लू जोन्स में इंसान रहते हैं, मैंने ब्लू जोन्स का अभी रिसेंटली बताया, शतायु भव वाले वीडियो में बताया था, अगर वो वीडियो नहीं देखा हो तो ज़रूर देखिएगा कि दीज आर द प्लेसेस जहाँ पे लोग 100 साल से ज़्यादा रूटीनली जी रहे हैं। ब्लू जोन्स के एरियाज में जब इंसान का फिर देखा गया कि C15 कंसंट्रेशन कैसा है, तो अभी भी these studies are new, but it is the general trend कि ब्लू जोन्स में यही C15 का कंसंट्रेशन 0.5, 0.6 की रेंज में है, मतलब एवरेज से 2 से 3 गुना ज़्यादा, एवरेज अमेरिकन के 2 से 3 गुना ज़्यादा। इजंट इट इंटरेस्टिंग कि ज़्यादा जीने वाले लोगों में C15 ज़्यादा है, जिनमें C15 कम है उनमें बीमारियां ज़्यादा है और मौत जल्दी आ रही है। So is it related, is it real science? यही आज हमारा टॉपिक है, यही आज हम बात कर रहे हैं। So in dolphins it is proven beyond doubt, dolphins are mammals. अब आप, मुझे नहीं पता आप में से कितने लोगों को पता है कि dolphins are not like fishes, they are like mammals. वो खुद मैमल्स हैं जिनके कि बच्चे पैदा होते हैं और वो बच्चों को दूध भी पिलाती हैं। सो, अभी हाइपोथेसिस ये थी इस साइंटिफिक पेपर में, और जो बाद में उन्होंने प्रूव की कि जब डॉल्फिन्स को एक पर्टिकुलर टाइप का खाना सोल्जर्स देते रहे थे, तो टिपिकली हम जब चिकन को खिलाते हैं, हम जब कोई बकरी को खिलाते हैं, गाय को खिलाते हैं, इंसान जब उनको खिलाता है खाना, तो वो ये फाइनेंशियल कॉस्ट ज़रूर देखते हैं। तो जब फाइनेंशियल कॉस्ट देखने के कारण से इंफीरियर प्रोडक्ट्स इनको खिलाए जाएं, तो इनकी बॉडी में C15 की कमी पैदा हुई। वो C15 की कमी उनके दूध में भी थी। जब उन्होंने बच्चों को वो दूध पिलाया तो उन बच्चों में भी दूध की कमी रही और उनको भी वही खाना मिला। तो इन जनरल 4-5 जनरेशंस तक लगातार वो न्यूट्रिशनली डिप्लीटेड C15 वाला जब खाना खाते रहे, फिशेस खाते रहे, तो overall they all started manifesting obesity and metabolic syndrome. यही जब कंपेयर किया गया ऐसी डॉल्फिन्स के साथ में जो कि फ्रीली बाहर जाके सी में अपना हंट करके फिशेस खाती थी, उनमें ऐसा कोई मेटाबॉलिक सिंड्रोम नहीं मिला। अब ह्यूमंस में ये चीज़ प्रूव करने में समय लगेगा। विज्ञान ऐसे ही प्रोग्रेस करता है कि एक नया फैक्ट पता चला, उस फैक्ट को पहले प्रूव किया गया, फिर उस फैक्ट को अलग-अलग ग्रुप में कई लोग इन्वेस्टिगेट करेंगे। अगर ये बात इतनी ही सच है जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, अब even I will always keep my fingers cross कि चलो भाई अगर ऐसी कोई चीज़ और हमें पता चल गई तो इंसानियत के लिए अच्छा रहेगा। मेटाबॉलिक सिंड्रोम अगर कोई थोड़ी सी चर्बी एक्स्ट्रा खाने से बढ़ते इंप्रूव हो जाता है तो we should all do that.
सो, यही बात आज हम जो कह रहे हैं कि विज्ञान ऐसे प्रोग्रेस करता है। एक वेटरनरियन ने आइडेंटिफाई की हुई चीज़ विद इन फोर इयर्स पूरी दुनिया बात कर रही है, मेरे जैसा डॉक्टर आपको बता रहा है। मैं क्यों आपको बहुत ज़्यादा होम्योपैथी, आयुर्वेदी और बाकी सारे कॉन्सेप्ट्स के बारे में ज़्यादा बातें नहीं बता रहा हूँ कि ऐसा कॉन्ट्रीब्यूशन वहाँ से नहीं आ रहा है। जिस दिन आयुर्वेदाचार्य भी ऐसा कॉन्ट्रीब्यूशन साइंटिफिकली प्रूव करने लगेंगे, I will also speak about that. Homeopathy के बारे में तो आपको मेरे विचार पहले से पता है, so I will not say again on it. अगर नहीं है तो मेरे होम्योपैथी वाला वीडियो जरूर देखिएगा। Now when we have this nutritional deficiency which is such a starking thing, उसका लॉजिक क्या है, क्यों आई ये deficiency? So now we go back to America in seventies. Seventies में अमेरिका में जो भी हार्ट अटैक को लेके या लकवे को लेके, कोलेस्ट्रॉल को लेके रिसर्च आ रही थी, उसमें सारा ब्लेम जा रहा था फैट्स की तरफ। शुगर को उन लोगों ने ब्लेम दिया ही नहीं। और उस समय शुगर लॉबी इतनी ज़्यादा स्ट्रांग थी कि they actually funded scientific research जिनमें सारा ब्लेम मेटाबॉलिक सिंड्रोम के लिए, डायबिटीज़ के लिए, हार्ट अटैक के लिए उन्होंने शिफ्ट कर दिया टुवर्ड्स फैट्स, कि आप फैट्स खाते हो, उसी से ही मोटे होते हो, उसी से ही आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, उसी से ही हार्ट अटैक आते हैं। इनफैक्ट आम जनता आज भी यही समझती है कि फैट्स नहीं खाना चाहिए। अब उसका नतीजा ये हुआ कि सेवेंटीज़ में गाइडलाइंस आना शुरू हो गई। Even the same cardiological societies जिनकी गाइडलाइंस की मैं इतनी बात करता हूँ, दे सेड कि low fat is good, dairy fat कम हो और सैचुरेटेड फैट्स कम खाएँ इंसान के लिए अच्छा है। जब ऐसे स्टेटमेंट्स आने लगे तो इंडस्ट्री ने उसका फ़ायदा उठाया। एक नॉर्मल milk को Low Fat Milk बना के, अब देखिए जब आप लो फैट बनाते हो तो इंडस्ट्री को डबल फ़ायदा है। आपने उसी milk में से पहले जो भी फैटी प्रोडक्ट निकालना है, घी, मक्खन, बटर, जो भी चीज़ निकालनी है, चीज़ निकाला, और फिर जो बचा हुआ दूध है जिसमें फैट कम है वो आगे बेचा, या फिर पाउडर्ड milk बनाया, उस पाउडर्ड milk से लो फैट कंसंट्रेट बनाया गया। सो, इस टाइप की जो चीज़ें हुई, इंडस्ट्री ने तो उसका खूब फ़ायदा उठाया और कई इंसानों ने दुनिया भर में इसको फैशन की तरह कि भाई स्लिम milk, अब आज भी देखेंगे तो बाजार में आपको स्लिम milk मिलेगा, डबल टोन्ड milk मिलेगा, टोन्ड milk मिलेगा। ये सब ऐसे तरीके हैं जो कि दूध का नेचुरल फैट निकाल दिया गया। जब नेचुरल फैट कम हुआ तो ये C15 भी कम हुआ। सो, अब फैट दूसरी प्रोडक्ट्स में भी होता है, पर्टिकुलरली फिशेस में काफ़ी मिलता है। C15 फिशेस में भी डिसेंट कंसंट्रेशन पे मिलता है, milk में भी मिलता है। ये दो मेन सोर्स हैं। वेजिटेबल सोर्सेज उसके बहुत रेयर हैं और बहुत सब्सटेंशियल अमाउंट में नहीं होता है वहाँ पर। तो जब milk और फिशेस का कंजम्पशन कम हुआ फॉरेन में, अमेरिकन्स के डाइट में, सो ओवर 10-15 इयर्स इसकी Deficiency आने लगी। और उस Deficiency के चलते ये माना जा रहा है कि जो हार्ट अटैक की रिस्क सेवेंटीज एटीज़ में प्लेटू हुई, उसके बाद भी अभी बढ़ रही है because of this low fat culture in the world. India में ये लो फैट कल्चर लेट आया है, पर अभी आज के ज़माने में जो शहरों में रहने वाले लोग हैं, I don't think कोई भी फुल क्रीम बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहा है।
और जो फुल क्रीम यूज कर भी रहे हैं milk, उनमें वो milk किस क्वालिटी का आ रहा है, किस रिलायबिलिटी का आ रहा है, उसमें मिलावट क्या है, ये बहुत बड़ा लफड़ा है। So in general now we know for sure कि C15 हमें एक पर्टिकुलर कंसंट्रेशन में चाहिए और जिस कंसंट्रेशन में एवरेज इंसान में पाया जाता है उससे अगर थोड़ा ज़्यादा हो तो ऐसे इंसान ज़्यादा जीते हैं। एक अति भी नहीं करनी, ऐसा नहीं कि दूध ही दूध पी रहे हैं, because देखिए दूध भी इंसान की कंजम्पशन के लिए भगवान ने नहीं बनाया था। अगर भगवान ने ये चाहा होता कि हमें दूध ज़िंदगी भर मिलता रहे तो माताओं को ज़िंदगी भर दूध आता रहता, हम इंसान का दूध ही पीते हैं, जानवरों के दूध पर डिपेंडेंट नहीं रहते। So milk consumption of a whole cream डेढ़ सौ से ढाई सौ एम एल, अगर आप इतना दूध बिना उसमें कोई जहर मिलाए, जहर मतलब शुगर या कोई भी, आ, वो, कोई भी, आ, या कोई भी और जो है chocolate flavoured powder, vanilla flavoured powders आप डालते हो, ये डाले बगैर आप दूध लेते हो, that is good enough for you. उससे आपको जो डेली कंजम्पशन का C15 है मिल जाएगा और ऐसी न्यूट्रिशनल Deficiency नहीं होगी। But let us commend it all कि पन-, 75 साल बाद एक न्यूट्रिशनल Deficiency मिली है और इस सिंड्रोम को जो नाम दिया जा रहा है that is called cellular fragility syndrome. So cellular fragility में हो क्या रहा है, जो मैंने बताया था कि मैं बताऊंगा आपको इसका एक्सप्लेनेशन। सो, जो एक्सप्लेनेशन है आपके लिए C15 की Deficiency या सेलुलर फ्रेजिलिटी के लिए इज कि जो सेल्स हैं उनकी दीवार का एसेंशियल हिस्सा है ये C15, और जब C15 की Deficiency होने लगे तो सेल वॉल बिकम पोरस। इस पोरस सेल वॉल में जो सबसे ज्यादा इफेक्ट सबसे पहले दिखता है वो है लिवर में। तो लिवर में आपके जब सेल्स पोरस होने लगे तो उन पोर्स के थ्रू हीमोलाइसिस, जैसे ब्लड आरबीसीज होते हैं, ब्लड सेल्स होते हैं, वो बहुत ज़्यादा रिसाइकल होते हैं। तो जब आरबीसीज भी ऐसे बन रहे हैं जिनमें C15 की कमी है और लिवर सेल्स भी ऐसे बन रहे हैं जिसमें C15 की कमी है, तो ये आरबीसीज का लाइसिस होने लगता है, हमारे हीमोग्लोबिन कम होने लगता है, सीरम फेरिटिन बढ़ने लगता है। और ये जो हमारा हीमोग्लोबिन लाइस होके अब्जॉर्ब हुआ लिवर के सेल्स में, उससे there is a new way of destruction of liver which is called as ferroptosis. So cellular fragility के चलते आयरन शरीर में बढ़ा, आयरन लिवर के सेल्स में बढ़ा, वैसे ही पैनक्रियाटिक सेल्स में बढ़ा। जब लिवर में बना तो उसमें लिवर में आयरन का कंसंट्रेशन बढ़ता है, जिससे कि लिवर सेल्स और जल्दी डैमेज होते हैं। वैसे ही पैनक्रियाज में जब यही सेल्स डिस्ट्रॉय होते हैं और उनमें, अ, सेल्यूलर फ्रेजिलिटी आती है तो उसके चलते इंसुलिन का रेजिस्टेंस डेवलप शुरू हो जाता है। Now this is the proposed hypothesis, मुझे नहीं पता it will stand the test of time और नॉट, समय ही बताएगा। बट आपकी अवेयरनेस के लिए और आप इस चीज़ से कैसे बच सकते हैं उसका सिंपल सॉल्यूशन है, या तो फिशेस खाना शुरू कर दीजिए या फिर दूध अगर आप पीते हैं तो डेढ़ सौ से ढाई सौ एम एल का, आ, दूध डेली का पीजिए, वन वे और अदर, या तो दूध पीजिए या उसी की दही जमा के खाइए, that is enough.
बहुत ही सिंपल चीज़ है। यही चीज़ is a bad news for the veganisms. I know you be you people जो वीगन को, वीगनिज्म को फॉलो करते हैं, आपके लिए थोड़ा डिफिकल्ट है, मैं समझता हूँ। You chose to stop milk, egg and all non vegetarian sources because of your ethical और रिलीजियस फीलिंग्स। बट देखिए, जब आप कोई चीज़ त्यागते हो तो आपकी जिम्मेदारी बढ़ती है। सो, जैसा कि वीगन्स को पहले से ही पता होगा कि बी ट्वेल्व Deficiency और विटामिन डी Deficiency बहुत कॉमन है वीगनिज्म में, वैसे ही अब आपके लिए लिस्ट में एक और ऐड हो गया C15। सो C15 के सप्लीमेंट्स इस समय बहुत कॉमन नहीं है। इनफैक्ट इस पूरी जो टॉक में एक और डिस्क्लोजर जो मैं देना चाहूँगा, जिस साइंटिस्ट ने C15 deficiency पता की और सेलुलर फ्रेजिलिटी सिंड्रोम नाम से सिंड्रोम भी निकाला, जो कि इस समय पे बहुत इवैल्यूएट हो रहा है, इन्वेस्टिगेट हो रहा है, और अगर ये सही में इतना ही इंपॉर्टेंट है तो आप सबको पाँच साल बाद, दस साल बाद समाज में हर जगह उसके बारे में पता होगा। मैं फर्स्ट हूँ बताने के लिए, बट यही मेरी जिम्मेदारी है कि आपको ये भी बताऊँ कि उसी साइंटिस्ट ने आफ्टर द रिसर्च ऐसी कंपनी खोली है जिसमें कि वो C15 के सप्लीमेंट्स बेच रहे हैं। So there can be a potential conflict of interest. मेरी जिम्मेदारी है आपको बताऊँ। मैं दूध कंज्यूम करता हूँ, ये मेरा डिस्क्लोजर है। प-, डेढ़ सौ से ढाई सौ एम एल दूध मैं वैसे भी ले रहा था। इनफैक्ट अगर आपने मेरे पिछले वीडियोस देखे हों तो मैंने हमेशा से ये कहा हुआ है कि there is something called as essential fatty acids, there is something called as essential amino acid, there is nothing like essential carbs. तो जो ये ज़ीरो ऑयल वाले बेवकूफ़ होते हैं, जिनकी बातें में सुन के कई लोग ऑयल छोड़ चुके हैं, घी का उपयोग नहीं कर रहे हैं, नट्स तक छोड़ रहे हैं, which is such a healthy thing, ऐसे लोगों को मैं कहूँगा देखिए ऑयल कम कंज्यूम करना है, ये मैं भी कहता हूँ, हर किसी का कहना है, but zero oil is not the way. Zero oil करने में आपकी C15 deficiency और बढ़ जाएगी, आपको यही insulin resistance, metabolic syndrome, cholesterol की प्रॉब्लम, हार्ट अटैक की प्रॉब्लम, लकवे की प्रॉब्लम, थायराइड की प्रॉब्लम, पीसीओडी की प्रॉब्लम और बढ़ के आएगी। स-, समझ रहे हैं कि साइंस जब अच्छे से इंप्लीमेंट ना हो और अधूरे तरीके से इंप्लीमेंट किया जाए, जीरो ऑयल जीरो ऑयल बोल के, तो उससे आपका नुकसान हो रहा है, फायदा नहीं। समझिए इस बात को। धन्यवाद।